हुआ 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 है आज इस वीडियो में हम लोग जो टॉपिक डिसकस कर रहे हैं वो एक प्रोगाम प्रिंट प्राइम नंबर्स जो की एक एक एक्जामपल है नेस्टेड लूप का और इससे पहले भी मैंने आपको नेस्टेड लूप का एक एक एक्जामपल बताया है यह दूसरा एक्जामपल है और इस program के उपर हम लोग theory और practical दोनों classes में इस वीडियो में देखेंगे तो पूरी वीडियो देखी अगर आप अच्छे से समझना चाहते हैं वीडियो के सुरू में मैं आपको theory class में इस program की logic और program को कैसे लिखना है वो मैं आज है nested loop का एक दूसरा example जो की print prime numbers की series print करनी है इससे पहले मैंने आपको prime number का program बताया है जिसमें single loop use करते हैं और यहां series print करना है one to end के बीच में इतने prime numbers हैं तो उसके लिए जो logic होगी वो भी आप इस वीडियो में देखेंगे साथ में इसका program और practical demo यानि program मैं run करके भी आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ तो पूरी वीडियो देखिए और हमारे साथ बने रहिए सबसे पहले इस program को समझते हैं कि prime number क्या होता है तो prime number के बारे में मैंने पहले भी बताया है और इस program में हम लोग prime numbers की स्रीज प्रिंट करने जा रहा है वन टू एन यानि वन से लेके इन तक जितने भी prime numbers आएंगे उन सब को हम लोग को प्रिंट करना है तो सबसे पहले prime number क्या है हम लोग recall करते हैं दुबारा से जानते हैं कोई भी एक ऐसा number जो एक और अपने आपके अलावा किसी भी number से न कटे यानि हम लोग को चेक करना है कि कोई भी number जो दूसरे number से नहीं कटे उसे prime number करते हैं और दूसरा मतलब क्या हुआ कि one और अपने आपके अलावा यानि two से लेके आई भाई टू आई अगर हम लोग माल लेते हैं कोई particular number है तो कोई भी number अगर divide होना होगा तो वो अपने half of number तक ही divide होगा जैसे अगर हम लोग बात करें seven की तो seven अगर divide होना होगा तो वो two से लेके seven by two यानि three तक ही किसी number से divide होगा two से three के बीच में उसी तरह से 14 है तो seven तक ही divide होगा अगर twenty है तो ten तक ही किसी number से divide होगा तो हम लोग को करना क्या है इस प्रोगाम में इस तरह का एक output print करना है यानि once through करना है और once से लेके तो भी given number n होगा उसके बीच में जो जो prime numbers आएंगे उन लोगों को उन सभी numbers को हमें print करना है केवल non prime number को छोड़ देना है और prime को print करना है इसके लिए सबसे पहले तो आपको एक loop लेना होगा जो की 1 to n चले यानि हमें एक नमबर चाहिए जो sorry एक loop चाहिए जो 1 से लेके n तक repeat हो तो उसके लिए हम लोग ने i मान लिया वो एक index i equals to 1 और i less than equal to n i plus plus करके एक loop चलाएंगे और उसके अंदर हम लोग एक loop चलाएंगे j equals to 2 से लेके j less than equal to i mod 2 ये क्यों चलाएंगे ये प्राइम नमबर को चेक करने के लिए डिवाइट करना होगा हम लोग को जैसा कि मैंने बताया यहाँ पे i1 से लेके इन तक repeat होगा तो i के हर value को हमें चेक करना है कि वो प्राइम है या नहीं और चेक करने के बाद अगर वो 500 she afraid to y maia i jednak word to तक चलना है ये प्लस-प्लस में बीच में डिवाइट हो जाता है कि लूक को ब्रेक करना है जो कि प्राइम नंबर की लॉडिक है और लूप के बाहर जाके चेक करना है कि वो प्राइम है या नहीं है और उसे से प्रिंट करना है तो आतिंक कियो है क्लियर हो गई कहा है इस स्कॉस्टर में प्राइम नमर्मीक स्रीस प्रिंट करना है वो तो variable की requirement है, एक n number लेना है, वो prime के लिए नहीं लेना है, series के लिए लेना है, upper bound 1 से सुरू करना है, series और n तक चलना है, तो वो number आप input करा लेंगे, साथ में i और j, चुकि दो लूप हम लोगों को use करना है, एक series के लिए जो 1 to n चलेगा, और दूसरा prime नमबर को check करने के लिए जो की 2 से लेके जो भी i की value होगी, उसके half तक चलेगी, और उस inner loop के अंदर हम लोगों को divide करके, यानि modulus division करके देखना है, चुकि i ही, i1 से लेके n तक, जो भी i की value होगी, उस हर number को check करना है, कि वो prime है की नहीं, ठीक है, तो prime check करने के लिए j equals to 2 से लेके i mod 2 तक हम लोगों चलाना है, और हर उस number से divide करके देखना है, कि अगर वो 0 हो रहा है कि नहीं, अगर उस बीच के number किसी भी number से 0 नहीं होता है, मतलब loop के बाहर आने के बाद, अगर j की value i mod 2 से बरी होती है, इसका मतलब वो बीच में किसी भी number से divide डी हुआ, इसका मतलब उसे print करना है, ये program की logic हो गई और इसके program हो गया, और इसका जो expected output हो गया, अगर suppose मैं आपको enter number में 13 डालता हूं, तो 1 से लेके 13 के बीच में जो जो prime number है, उसे print करना है, तो हमारा जो output आना चाहिए, वो 1, 2, 3, 5, 7, 11, 13 आना चाहिए, ये expected output है, जो कि हम लोग प्रेकल क्लास में देखेंगे, तो चलिए हम लोग प्रेकल क्लास में देख लेते हैं, print series और prime numbers from 1 to 1 का program रन कराके, और इससे पहले कि हम लोग प्रेकल क्लास में चले, अगर आप हमारे नई user है, पहली बार हमारे इस channel पर और हमारे वीडियो को देख रहे हैं, और इसी तरह का वीडियो programming language CC++ और Java से देखना च पुसंद कर रहे हैं, तो इसे like और share करना न भूले, चलिए हम लोग प्रेक्टल क्लास में चलते हैं, और prime number की series print करने का program बनाते हैं, 1 to 1 के लिए, Welcome to practical session of this video, आज इस वीडियो में हम लोग सीख रहे हैं, print करना है prime number series को, और इस वीडियो में ये nested loop की एक another example है, तो इसमें जो हम लोग को program बनाना है, उसमें prime number हम लोग को print करना है, एक number हम लोग को लेना है, तो 1 से लेके उस number तक जितने भी prime numbers आएंगे, उनको हमें print कराना इस वीडियो में और इसमें हम लोग यूज करेंगे nested loop का, इसलिए सबसे पहले variable declare कर लेते हैं, आपने program theory class में देख लिया होगा, उसकी logic समझ गया होंगे आप, तो हम लोग चलिए इस program को मैं run कराता हूँ, आप ध्यान से इस वीडियो को देखी और सिखिए, सबसे पहले दो variable declaration है, इसमें हम लोग को चाहिए, दो variable, दो loop के लिए i और j, और एक चाहिए n, जहां तक हम लोग को prime number प्रिंट करना है, ठीके, और यहां पे आपको input ले लेना है एक number, वो n, जहां तक का prime number हम लोग को यहां पे series के रूप में प्रिंट करना है, तो यहां पे लिख दे प्रिंट को, चुकि हम लोग कितना प्रोग्राम कर चुके है, हाँ, यहां में वो number input करा लिया हम लोगों ने, अब सबसे पहले जो outer loop है, वो चलेगा one to end तक, उससे पहले यहां पे message में प्रिंट कर रहता हूँ, प्रिंट कराना है, यहां पर प्रिंट कराना है, और उसके बाद जो series होगी, वो यहां पर प्रिंट होगी, पहला लूप चलाना है, प्राइम नंबर का लॉजिक लिखना है, अगर आपने नहीं देखा है, तो प्राइम नंबर के लिए आप एक वीडियो जो हमने बनाया है, उसको C programming language की playlist में जाके देख लीजिए, अगर आप पहले से प्राइम नंबर का logic जानते हैं, तो आई थिंग यह प्राइम नंबर का लॉजिक लिए असान होगा, यहां पर प्राइम नंबर का series प्रिंट करना है, तो एक loop मैंने ले लिया है, वन टू एन के लिए, अब जित i mod 2, i mod 2 इसलिए मैंने लिखा है, तो कि अगर कोई भी number divide होना होगा, तो वो अपने half of number तक ही divide हो सकती है, उसके बाद चेक करनी कोई जोड़ती है, अगर कोई number half of तक, अपने half तक अगर किसी number से divide नहीं होता है, तो इसका मतलब वो प्राइम है, जे प्लस प्लस से यह loop हम complete कर लेते हैं, और यहाँ पर हम लोगों को एक condition देना है, कि अगर if i modless j equals to, अगर 0 हो जाती है, तो हम लोगों को loop को break कर लेना है, मतलब अगर किसी भी number से 2 से लेके i mod 2 तक कि किसी भी number से अगर वो divide हो जाती है, तो loop को break करना है, और loop के बाहर चेक करना है, क्योंकि यह loop दो दो तरीके से बाहर आ रही है, या तो यह condition false होगी, तो बाहर आएगा, या यह condition true होगी, तब break होके बाहर आएगी, हैना, क्यानि prime और not prime की situation है, तो यह condition हम लोगों यहाँ पर डाल लेते हैं, i greater than, sorry, j greater than अगर i mod 2 हो जाती है, इसका मतलब है कि यह loop पुरा चला है, और किसी भी नमबर से divide नहीं हुआ है, यहाँ पर हम लोगों को print कर देना है, यह number, अगर condition true होता है, तो वो number, यानि वो particular जो number है, i, वो क्या है, prime, i को print कीजिए, जो भी number series के अंदर आएंगे, यानि 1, 2, n के बीच में, जो भी number आएगा, अगर वो किसी दूसरे number से divide हो जाता है, यानि 2 से लेके, i mod 2 के बीच में किसी भी number से अगर वो divide हो जाता है, मतलो उसका remainder अगर 0 हो जाता है, तो हमें condition break कर देना है, और यहाँ पर चेक करना जरूरी है, क्योंकि अगर वो divide नहीं होता है, तभी वो prime होगा, तभी हम लोगों को print करना है, otherwise print नहीं करना है, यह जो series हम लोग generate करना है, प्राइम नंबर का series है, इसलिए program complete हुआ, इसे हम लोग run करा के देख लेते हैं, यहाँ पर condition missing है, यहाँ पर statement missing है, यहाँ नंबर डालते हैं, यहाँ पर 13, यानि 1 से 13 तक जितने भी प्राइम नंबर होंगे, वो series यहाँ पर print हो चुका है, एक वार फिर से output देखिए, 1, 2, 3, 5, 7, 11, 13, यह सारे प्राइम नंबर से हैं, अलग अलग नंबर भी डाल के चेक कर सकते हो, यहाँ पर, suppose मैं 34 डाल देता हूं, 31 तक जितने भी नंबर यहाँ पर print हुए है, वो 33 भी आपका प्राइम नहीं है, 34 भी प्राइम नहीं है, जितने भी not प्राइम है, वो सारे नं इस वीडियो को जरूर लाइक और शेयर कर लिजिए, और बने रही है हमारे साथ, मिलते हैं अंगले वीडियो में, तब तक के लिए, टेक क्यार, कीप प्रैक्टिस, कीप लर्निंग, कीप प्रोगामिंग, थैंक्यू, बाबार